आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बालूशाही की रेसिपी। ये बाहर से बहुत ही खस्ता और परतदार यानी मल्टी लेयर्ड होती है और अंदर से बहुत ही रस भरी सॉफ्ट और जूसी होती है। इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। इसके लिए सबसे पहले हम एक परात लेंगे और इसमें मैदा छानेंगे। दो कप मैदा डालेंगे इसमें। तो सबसे पहले एक छलनी लेते हैं और इसमें डालेंगे दो कप मैदा। ये 250 ml का कप है और वज़न से मैदा है 300 ग्राम। अगर आपके पास मेजरिंग कप नहीं है तो आप एक कटोरी सेट कर लें और उसी से सारा मेजरमेंट लें। इसे छान लेंगे। छानते वक्त ही इसमें हम डाल देंगे वन टीस्पून बेकिंग पाउडर और दो पिंच नमक। इसे भी छान लेंगे। अब इसमें मोइन के लिए आधा कप देसी घी लेंगे। ये इस तरह से पिघला हुआ लेना है। ये छः बड़े चम्मच यानी कि सौ ग्राम है। इसे अच्छे से हाथों से मल मल के पूरे मैदे में मिक्स करके इस तरह से मुट्ठी बना के देखेंगे। ये देखिए अच्छे से बाइंड हो रहा है, यानी मोइन अच्छे से हो गया है। अब आधा कप पानी थोड़ा थोड़ा करके ऐड करके इसे बाइंड करेंगे। ये देखिए मैदे को हमने नीड नहीं करना है, इसे सिर्फ हमने बाइंड करना है, इस तरह से इकट्ठा करना है। ये देखिए इस तरह से हम थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके इसे बाइंड करेंगे। ये बचा हुआ पानी भी इसमें डाल देते हैं। टोटल मैंने इसमें आधा कप पानी यानी 125 ml पानी डालकर इसका एक डो बना लिया है। ये देखिए हमने इसे सिर्फ बाइंड किया है। अब इसे ढककर हम रेस्ट पे छोड़ देंगे, तब तक हम चाशनी बना लेते हैं। तो गैस पर हम एक कढ़ाई रखेंगे और इसमें डालेंगे दो कप चीनी। वज़न से ये 450 ग्राम है। एक कप पानी डालेंगे, ये 250 ml है। अब मीडियम फ्लेम पर चीनी को डिज़ोल्व होने देंगे। इस तरह से हिलाते रहेंगे। ये देखिए चीनी डिज़ोल्व हो चुकी है। हमने इसकी चिपचिपी सी चाशनी बनानी है। इसमें कोई भी तार नहीं होना चाहिए। चाशनी बहुत पतली भी नहीं होनी चाहिए, बहुत गाढ़ी भी नहीं होनी चाहिए। थोड़े से केसर के धागे ऐड करेंगे, इससे बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। तीन चार ड्रॉप्स केवड़ा एसेंस ऐड करेंगे। आप इलायची भी डाल सकते हैं। चार पांच ड्रॉप्स नींबू का रस डालेंगे। One four teaspoon orange food colour मैं ऐड कर रही हूँ, इससे बहुत बढ़िया कलर आता है बालूशाही में। आप नहीं डालना चाहते तो स्किप भी कर सकते हैं। अब चेक करेंगे इस तरह से फिंगर्स के बीच में। ये देखिए ये चिपचिपी सी चाशनी बन गई है और इसमें कोई भी तार नहीं है। ये देखिए बस चाशनी रेडी है। गैस की फ्लेम ऑफ करके इसे ढककर साइड में रख देंगे। गैस पर घी गर्म होने के लिए रख देंगे।
आप ऑयल में भी फ्राई कर सकते हैं। ये देखिए, ये डो अच्छे से रेस्ट कर चुका है। इसे इस तरह से खींचेंगे और मिलाते जाएँगे। ये देखिए, इस तरह से खींच कर इसमें इस तरह से मिलाते जाएँगे। ये प्रोसेस हम चार बार करेंगे। इस तरह से क्या होता है, इसमें बहुत बढ़िया सी लेयर्स बनती हैं। ये देखिए, अब इसे इस तरह से परात में फैलाएँगे थोड़ा सा। ये देखिए, इस तरह से फैलाकर क्या करेंगे हम, बीच से कट करेंगे। अब इन दोनों पीसेस को इस तरह से जोड़ देंगे। ये देखिए कि बहुत ही बढ़िया सी इसमें लेयर्स बन रही हैं। फिर से इस तरह से इसको फैलाएँगे और ये प्रोसेस भी हम चार बार करेंगे। ये देखिए, इस तरह से बीच से कट करके दोनों पीसेस को मिला देंगे। ये देखिए कितनी बढ़िया सी इसमें लेयर्स बन रही हैं। इस तरह से हम इसे चार बार रिपीट करेंगे। ये कुछ खास ट्रिक्स होते हैं जिन्हें अपना कर क्या होता है, बालूशाही जो होती है बहुत ही मल्टी लेयर्ड यानी परतदार बनती है। ये देखिए, इस तरह से ये मैंने चार बार इस प्रोसेस को रिपीट कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसके चार पीसेस कट कर लेंगे। इस तरह से फोर इक्वल पीसेस में इसे डिवाइड कर लेंगे। अब एक पीस लेंगे और इसे रोल करेंगे। ये देखिए, बहुत बढ़िया सी इसमें लेयर्स आ रही हैं। इसे अच्छे से रोल कर लेंगे। अब इसके छोटे छोटे पीसेस कट कर लेंगे। जितनी हमने बालूशाही की साइज़ रखना है उतने पीसेस कट कर लेंगे। ये देखिए, बहुत बड़े पीसेस नहीं रखेंगे। अब हाथों में प्रेस करते हुए इसका गोल सा पेड़ा बना लेंगे। बहुत हल्के हाथों से नहीं बनाना है, नहीं तो क्या होगा, इसके जो क्रैक्स हैं ना वो ऑयल में जाकर खुल जाते हैं। बीच में एक होल बना लेंगे। इसी तरह से हम ये देखिए सारी बालूशाही के पीसेस रेडी कर लेंगे। अब घी को चेक कर लेंगे, छोटा सा बॉल डाल के देखेंगे। ये देखिए हल्के हल्के बबल्स आ रहे हैं, तो घी बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। आप इसे ऑयल में भी फ्राई कर सकते हैं। तो अब इसे डाल देंगे और बिल्कुल फ्लेम लो रखेंगे। ये देखिए, इस तरह से सारे पीसेस ऐड कर देंगे और पाँच मिनट तक हम इन्हें बिल्कुल भी हिलाएँगे नहीं। ये अभी बहुत ही सॉफ्ट होती हैं और इसे, इसके पेड़े को थोड़ा सा प्रेस करके ही हम बनाएँगे, बहुत हल्के हाथों से नहीं बनाएँगे, वरना क्या होगा, ये सारी घी में जाकर खुल जाती है। ये देखिए, अब ये साइज़ में कितनी डबल हो गई है और ऊपर तैर कर आ गई है। जब इस तरह से ये घी में ऊपर तैर कर आ जाए तो इसे इस तरह से फ्लिप कर देंगे। ये देखिए, इसकी सारी परतें ये देखिए कैसे खुल खुल के बाहर आ रही हैं।
तो सभी को इस तरह से फ्लिप कर देंगे। अब फ्लेम थोड़ी सी मीडियम कर देंगे और इसमें थोड़ा सा सुनहरा कलर आने देंगे। हल्का गोल्डन कलर आने तक हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, अब इनमें बहुत बढ़िया सा गोल्डन कलर आ गया है। तो अब हम इन्हें निकाल कर चाशनी में डाल देंगे। तो चाशनी हल्की गर्म होनी चाहिए, अगर ठंडी हो गई है तो उसे थोड़ा सा गर्म कर लें। ये देखिए, इस तरह से सारी बालूशाही निकाल कर चाशनी में डिप कर देंगे। ये देखिए, इस तरह से दो मिनट इसे एक साइड से चाशनी पीने देंगे और उसके बाद इसे फ्लिप करेंगे। इस तरह से एक साइड से जब ये अच्छे से चाशनी को पी ले, तब हम इसे इस तरह से दो मिनट बाद पलट देंगे। ये देखिए, इस तरह से दो तीन मिनट अब इस साइड भी हम इसे चाशनी में रहने देंगे और पाँच मिनट बाद हम इसे निकाल लेंगे। बहुत ज़्यादा देर चाशनी में रखेंगे तो ये नरम पड़ जाएगी। ये देखिए, दो दो मिनट हमने इसे चाशनी में दोनों तरफ़ से अच्छे से डिप कर लिया है। अब इसी तरह से हम दूसरा बैच भी फ्राई करके चाशनी में डिप करके निकाल लेंगे। ये देखिए, ये दूसरा बैच भी हमने बनाकर रेडी कर लिया है। इसे भी हमने हल्के गरम घी में फ्राई करना है। ये देखिए, इस तरह से हमने सारी बालूशाही को तैयार कर लिया है। बहुत ही बढ़िया खस्ता और रस भरी बालूशाही ये बनी है। तो थोड़े से पिस्ता से गार्निश कर लेंगे। ये देखिए, बहुत ही बढ़िया परतदार और खस्ता और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट और जूसी बनी है ये। मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए, बाहर से खस्ता और अंदर से बहुत ही जूसी रस भरी। ये देखिए, मैं आपको पास से दिखाती हूँ कि इसमें कितना रस भरा है। आप ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें। आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट्स में लिखकर बताएँ।
आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो अपने फ्रेंड्स में भी शेयर करें। मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में एक और मज़ेदार रेसिपी के साथ। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।